गुड मॉर्निक बच्चो आप सभी के लिए इंग्लिज का इंपोर्टन कोश्चन लेके आएं आप सभी से बारवार रिवीजिन करेंगे स्टार्ट करते हैं चैप्टर वन ए लेटर टू गोड रिटेन बाइ जे एल फुंट्स एक लेटर टू गोड कहानी का मुख्य पात्र है वा बहुत ही महनतिक किसान है और वा अपने खेट में बेल की बाइद आप के तरह काम करता है उनका भागवान पर दिर्ड बिश्वास है और उनका मानना है कि भागवान सब कुछ देख रहे हैं उनका घर एक निचली पहाड़ी के सिखर परिष्थी थे और वे अपने परिवार के साथ वहां रहते हैं एक दिन उसकी फसल ओला से नश्ट हो गई इस वर में अपनी दिर्ड आस्था के कारण उसने इस वर से सौ पैसो की मांग की उन्होंने डांगर के करमचारियों को बैमान का जुन बुलाया क्योंकि उन्हें जितना डिमांड किया था पैसा उन्हें पैसा प्राप्त नहीं हो उन्हें के बार सेवेंटी पैसे ही प्राप्त हुए थे दून प्राप्त शोन भरमज़गों मं झापका हुए यह मिलनते सργाप्त हैंção समी इण हैं जह सब्सक्रमाणर को करना से फ्री जाएन म 나오ju हैं और honest पैसे हैं ले दोटकी से भीर कमस्त् गौड पोस्ट मास्टर एक सर्जन और द्यालू वेगती थे वह लेंचो की इस्वर में आस्था को जानकर आश्चर शकीत रह गए वह एक अच्छे वहबार वाले और इमानदार वेकती थे उन्हें लेंचो के दुख का एहसास हुआ और उन्होंने उसकी मदद करने का फैसला किया उसने अपने सहयोगी सिधाने कत्र किया और उसे लेंचो को भेजा वह लेंचो की इस्वर में आस्था को डिगाना नहीं चाह अच्छी इस दो कैरेक्टर को अच्छे से कर लेंगे तो ये चैप्टर आप लोग का समाप्त हो जाएगा Dust of Snow written by Robert Prost What is the message of the poem Dust of Snow? बर्प की धूल कवीता का संदेश क्या है? The poem has a positive and optimistic message, depression and hopelessness to do good our hearts but even a small incident can bring the change in our life कवीता में सकारात्मक और आसावादी संदेश है आवसाद और निरासा हमारे दिलों पर च्छा जाती है लेकिन एक छोटी सी घटना भी हमारे जीवन में बड़े बदलाव ला सकती है Ice and Fire and Ice written by Robert Prost Fire and Ice written by Robert Prost For Prost, what do Fire and Ice stand for? According to the poem, Fire and Ice, Fire stand for greed, aggressive, lust, conflict and free Where Ice stands for crudely, intolerance, rigidity, intensivity, coldness, indifference and heartache आग और बर्फ कवीता के नुसार आग का अर्थ लालच वासना संगर्ष और रोस है जबकि बर्फ का अर्थ कुरूरता और सही सुनता कथूरता और सहन सीलता और सावेदा सीलता उदान सीलता ग्रीना है What is the central idea of the poem? The poem presents two possibilities about the end of the world It will be due to fire and ice that uncontrolled desires and hatred कवीता दुनिया के अंत के बारे में दो संभावने प्रस्तूत करते है आग और बर्फ यानि यांत्रित इच्छाओं और नफरत के कारण होगा Nelson Mandela, Long Walk to Freedom, written by Nelson Rohila Mandela A Tiger in the Jew, written by Leslie Norris What is the central idea of the poem? The central idea of the poem is freedom versus capability Norris describe how the tiger longs for its freedom It is cruel to keep wild animals in small enclosures in the zoo कवीता के केंदी बिचास स्वतनता बनाम केंद्र है Norris का वर्नन करता है कि बाग अपनी स्वतनता के लिए किस परकार तरसता है पाचिनिया घर में जंगली जानवारों को छोटे छोटे बाडों में रखना कुरूरता है To a story about flying His first fly is Lameo Polistry The Black Aeroplane Do you agree that the Black Aeroplane is a mystery justify क्या आप सामत है कि the Black Aeroplane एक रहस में है Yes, the Black Aeroplane is definitely a mysterious story As it difficult to understand where this Black Aeroplane come And how it was flying in the storm without lights The Black Aeroplane निश्चित रूप से एक रहस में कहानी है क्योंकि यह समझना मुश्किल है कि हवाई जहाज कहां से आया और बिना रोशनी के तुफान में कैसे उड़ रहा था The pilot who was flying this aeroplane was also a mystery man इस हवाई जहाज को उड़ाने वाला पाइलेट भी एक रहस में वेकती था He helped the pilot of the old decode to arrive safely at the airport उन्होंने old decode के pilot को हवाई अड़े पर शुरक्षित पहुचाने में मदद की This seems impossible as we are told that the instruments of the control center could see the dockyard with the pilot of the dockyard We are also left wondering who was the pilot on the strange black aeroplane flying in the store without lights तुपान में बिना रोसनी के उड़ रहे अजीब काले हवाई जहाज का pilot कौन था आप सभी बार बार रिवीजन करेंगे थैंक्यू